Hello and welcome to Saurav sir's classes. मेरा नाम अश्मिता है और आज की क्लास में हम लोग TS PGLCET का जो लॉ एंट्रेंस एग्जामिनेशन है उसी को लेके थोड़ा सा डिटेल्स में डिस्कशन करने वाले हैं। तो चलिए क्लास को स्टार्ट करते हैं। TS PGLCET या फिर जिसको हम Telangana state post graduate law common entrance test कहते हैं, ये कंडक्ट किया जाता है बाय the Osmania university. ये हैदराबाद में है और ये कंडक्ट करता है on the behalf of the Telangana State Council of Higher Education, जिसको हम TSCHE कहते हैं शॉर्ट फॉर्म में। ये भी हैदराबाद में ही है। इस एग्जामिनेशन को कंडक्ट करने के पीछे एक मकसद है, वो है कि आप लोगों को, आप जैसे एस्पायरिंग कैंडिडेट्स को LLM courses में भर्ती होने का एक मौका दिया जाता है और वो भी 10 से ज़्यादा लॉ कॉलेजेस में और उनके डिपार्टमेंट्स में, और भी जो कॉन्स्टिट्यूएंट कॉलेजेस हैं, जो भी यूनिवर्सिटीज़ है तेलंगाना स्टेट में, उन सभी में आप लोगों को एडमिशन लेने का मौका दिया जाता है। इस एग्जामिनेशन का फ्रीक्वेंसी है सिर्फ एक ही बार, मतलब साल में एक ही बार ही कंडक्ट होता है और इसका मोड है, मतलब ये ऑनलाइन एग्जामिनेशन होगा, एग्जामिनेशन का मोड ऑनलाइन होगा और एग्जाम ड्यूरेशन रहेगा 1 hour 30 minutes. ज़्यादा से ज़्यादा इसमें 30,000 के अप्रॉक्स स्टूडेंट्स इस एग्जामिनेशन को देते हैं हर साल। तो आप कंपटीशन का मतलब जो फ्रीक्वेंसी है कंपटीशन का वो आप समझ ही सकते हैं। जितने कॉलेजेस में इसका स्कोर एक्सेप्ट किया जाता है वो है around 21 law colleges accept the scores from this entrance examination, और वो भी सिर्फ और सिर्फ तेलंगाना में। तो इस एग्जामिनेशन से रिलेटेड अगर आपको कोई भी डिटेल्स जानना है या फिर लेटेस्ट अपडेट्स को जानना है तो आप इसके ऑफिशियल वेबसाइट में जा सकते हैं और फॉर्म फिलअप जो है वो भी आपको ऑफिशियल वेबसाइट से ही करना है। ऑफिशियल वेबसाइट है lawcet.tsche.ac.in। ये है सिर्फ इसका ऑफिशियल वेबसाइट और किसी भी वेबसाइट को फॉलो मत कीजिए। इस एग्जामिनेशन के लिए जो भी नोटिफिकेशंस था वो already first week of April में निकल चुका है। ऑनलाइन एप्लीकेशंस ऑलरेडी स्टार्ट हो चुका है और अभी भी ये ओपन है, मतलब 6 अप्रैल से इसका ऑनलाइन एप्लीकेशंस ऑलरेडी स्टार्ट हो चुका है। तो आप ऑफिशियल वेबसाइट में जाके चेक कीजिए, वहाँ पे आप लोग को फॉर्म फिलअप करने का, रजिस्ट्रेशन करने का लिंक मिल जाएगा। लास्ट डेट एप्लीकेशन फॉर्म का है 6 जून 2022। इसके अंदर आप लोगों को एप्लीकेशन फ़ी पेमेंट भी करना है और एप्लीकेशन फॉर्म भी कंप्लीट करना है, फिलअप करना, and then you have to submit it. अगर बाई चांस ऐसा होना नहीं चाहिए, लेकिन अगर बाई चांस आप जो डेडलाइन है इस एप्लीकेशन फॉर्म का, जो क्लोजिंग डेट है, अगर वो भी आप पार करते हैं तो भी 26 जून तक 26 जून तक आप फिलअप कर सकते हैं, लेकिन एक लेट फी के साथ। लेट फी है ₹500। उसके बाद भी अगर बाई चांस आप लेट फी के साथ भी 26 जून तक अगर आप मिस कर जाते हैं फॉर्म फिलअप करना, तब भी आपके लिए और एक मौका है, 5 जुलाई तक आप फिलअप कर सकते हैं, लेकिन लेट फी उसके लिए थोड़ा सा ज़्यादा है, it's 1000 rupees. तो लेट फी देने की कोई ज़रूरत नहीं है, जितना जल्दी हो सके लास्ट डेट के अंदर आप लोग फिलअप कर लीजिए। Still the commission is giving you a final chance to apply and ये है टिल 12 जुलाई तक, और इसके लिए लेट फी बहुत ही ज़्यादा है जो है 2000 रुपीज़। ऐसे बहुत बार होता है कि एप्लीकेंट्स ने कुछ गलत लिखा होगा एप्लीकेशन फॉर्म में या फिर गलती से कुछ मिस्टेक्स कर दिया होगा, तो इसके लिए एप्लीकेशन करेक्शन विंडो का भी मौका दिया जाता है जो 5 जुलाई 2022 से 12 जुलाई 2022 तक है। 5 जुलाई से 12 जुलाई तक आप लोग एप्लीकेशन को करेक्ट कर सकते हैं अगर आप लोगों ने कुछ गलत फॉर्म फिलअप किए हैं तो। PGLCET का जो एडमिट कार्ड्स है वो इशू होने वाला है on the 15th of July 2022. Now all the applicants will be issued admit card mentioning the test centers as well as all the reporting time and जो भी rules and regulations आपको follow करने हैं वो आपको admit card में ही लिख के दिया जाएगा। सभी rules and regulations admit card के पीछे लिखा होगा और एडमिट कार्ड के जो फ्रंट पेज है उसमें आप लोगों का नाम, मतलब कैंडिडेट का नाम, रोल नंबर और जो भी अदर डिटेल्स रहता है, नेसेसरी डिटेल्स, वो सभी लिखा होगा। एग्जामिनेशन का डेट रहेगा 22 जुलाई 2022 एंड LLM का जो एंट्रेंस एग्जाम है वो कंडक्ट किया जाएगा by the TSCHE and it will be conducted by the Osmania University in Hyderabad in online mode. हमने पहले भी डिस्कशन किए हैं कि ये एग्जामिनेशन ऑनलाइन मोड में होगा, मतलब कंप्यूटर बेस्ड टेस्ट मोड में होगा। आंसर की का रिलीज डेट है 26 जुलाई 2022। आंसर की का मतलब है आप जो एग्जाम देने जा रहे हो उसके सही आंसर का एक लिस्ट। तो ये जो आंसर की है ये पब्लिश होने वाला है, एक प्रोविजनल आंसर की पहले तो पब्लिश होने वाला है, just for the candidates to cross check their responses कि उन्होंने ठीक से आंसर दिए हैं कि नहीं, और अपने आप में ही एक एस्टिमेशन आप कैलकुलेट कर सकते हैं। और अगर एक प्रोविजनल पहले निकलता है इसीलिए क्योंकि अगर आंसर की में आप लोग कुछ गलत फाइंड आउट करते हैं तो एक मतलब ऑब्जेक्शन रेज कर सकते हैं कि ये आंसर गलत है या आंसर पब्लिश गलत हुआ है, तो उसके बाद एक फाइनल आंसर की निकलता है।
Objections अगर कुछ रेज करने हैं आप लोगों को after checking the answer key, provisional answer key, तो आप उसके लिए ऑब्जेक्शन या फिर कुछ अगर आपको बोलना है, कुछ बताना है, कुछ राइट अप सेंड करना है against any of the answers which you find are not correct, तो आप 26 जुलाई से 28 जुलाई के बीच में आप इसको सेंड कर सकते हैं। Candidates who are finding any kind of discrepancies in the answer key or in the question paper of the TS PGLCET can raise objections in online mode. Declaration of PGLCET entrance examination results will be done in the month of September. अभी तक डेट कुछ नोटिफाई नहीं किया गया है, तो सब जो ऑब्जेक्शंस है रिगार्डिंग the answer की और रिगार्डिंग the question paper वो क्रॉस वेरीफाई किया जाएगा एंड उसके बाद ही रिजल्ट्स को डिक्लेयर किया जाएगा। जो भी हो, ये तो था एग्जामिनेशन से रिलेटेड जो इम्पोर्टेंट डेट्स है उसके बारे में। लेकिन कुछ कोई भी एग्जामिनेशन हो, पहले तो आप लोगों को एलिजिबल होना चाहिए। तो एलिजिबल होने के लिए, स्पेशली इस एग्जामिनेशन में एलिजिबल होने के लिए आप लोगों को कौन से एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया फुलफिल करना है। पहले तो कैंडिडेट्स को इंडियन नेशनल होने की ज़रूरत है, that's mandatory. Candidate should hold a bachelor's degree in either law. Law का मतलब है यहाँ पे आप लोगों को आइदर एक 3 ईयर का LLB course hold करना है या फिर आप लोगों को एक 5 ईयर का इंटीग्रेटेड LLB degree का एक होल्डर होना चाहिए। कैंडिडेट्स जो लोग अपीयर कर रहे हैं अपने फाइनल ईयर के एग्जामिनेशन में, वो लोग भी एलिजिबल हैं to apply for this TS PGLCET. However उन लोगों को जो क्वालिफिकेशन है उन लोगों का, जो 5 ईयर का प्रोग्राम अगर उन्होंने कंप्लीट किए हैं LLB के अंदर, या फिर जो 3 साल का जो LLB का कोर्स है अगर उन लोगों ने कंप्लीट किए हैं, तो उसका एक प्रूफ आपको एडमिशन के टाइम दिखाना पड़ेगा, that's mandatory. Candidates who are seeking admission for LLM degree at Osmania University, उन लोगों को एक कंपल्सरी एक्सपीरियंस रखना है at least for 3 years as a judicial officer or as an advocate on the date of appearing for the TS PGLCET exam. Moreover, candidates को कुछ और भी लोकल और अनरिजर्व स्टेटस क्राइटेरिया को फुलफिल करना है, जो भी मेंशन किया जाएगा according to the regulation of admissions order. Official website में जो भी मेंशन किया जाएगा अदर जो क्राइटेरियाज है वो भी आपको फुलफिल करना है। तो यही था latest details about this entrance examination, जो भी अपडेट्स हुआ है। तो that was all about this entrance examination. अगर आप इस एंट्रेंस एग्जामिनेशन के लिए कुछ प्रिपरेशन लेना चाहते हैं, क्योंकि ये एंट्रेंस एग्जामिनेशन बहुत ही जल्द होने वाला है, 1-2 महीने में ही, तो अगर आपको कोई भी प्रिपरेशन लेना है या फिर गाइडेंस चाहिए, डाउट क्लियरिंग क्लासेस में आप लोगों का डाउट्स क्लियर करना है या फिर क्रैश कोर्स का फैसिलिटी चाहिए, तो आप हमारे क्लासेस में ज्वाइन कर सकते हैं।
हम सौरभ सर्स क्लासेस में आप लोगों को लाइव क्लासेस का मौका दे रहे हैं, रिकॉर्डेड लेक्चर्स की पोर्टल एक्सेस प्रोवाइड कर रहे हैं जो आप लोगों को 24/7 अवेलेबल मिलेगा। जो रिकॉर्डेड लेक्चर्स है वो आप जब चाहे जितना बार चाहे व्यू कर सकते हैं, देख सकते हैं। हमारे यहाँ पे हम सॉल्व स्टडी मटेरियल्स प्रोवाइड करेंगे जो आपके डोर स्टेप तक डिलीवरी होंगे। यहाँ पे हम लोग सैम्पल पेपर्स का सोल्यूशंस प्रोवाइड करेंगे, अनसॉल्व पेपर्स का सोल्यूशंस प्रोवाइड करेंगे। जो भी सैम्पल पेपर्स है उसको हम प्रैक्टिस करवाएंगे। डाउट क्लियरिंग सेशंस रहेगा। हर एक सेशन के बाद आप लोगों को वर्कशीट्स प्रोवाइड किया जाएगा। उसके बाद आप लोगों को वर्कशीट सबमिट भी करना है so that we can just check and हम लोगों को ये पता चले कि आप लोगों को समझ में आ रहा है हमारे क्लासेस में और कितना आप लोग प्रिपरेशन कर रहे हैं स्ट्रिक्टली एग्जामिनेशन से रिलेटेड। तो यही सब फैसिलिटीज़ आप लोगों को प्रोवाइड किया जाएगा। इसके अलावा भी मॉक टेस्ट्स तो रहेगा ही एंड क्रैश कोर्स का फैसिलिटीज़ भी है, स्कॉलरशिप्स का फैसिलिटीज़ भी है। तो if you want to join our classes then आप डिस्क्रिप्शन बॉक्स में जाके देख सकते हैं, वहाँ पे हमारे सभी कॉन्टैक्ट डिटेल्स और जो भी रिलेटेड इन्फॉर्मेशन है, वेबसाइट का लिंक that is www.sauravsirsclasses.com, उस पर भी आप जाके एक एनरोलमेंट फॉर्म फिलअप करके हमारे क्लासेस में ज्वाइन कर सकते हैं। And let me tell you, अगर आप इस एग्जामिनेशन से रिलेटेड प्रिपरेशन नहीं करना चाहते हैं, किसी और एग्जामिनेशन से रिलेटेड कुछ प्रिपरेशन चाहते हैं, स्टडी मटेरियल्स चाहते हैं एंड जो भी फैसिलिटीज़ के बारे में हमने अभी डिस्कशन किए हैं, मैंने अभी I just told you about all the facilities that we are offering. तो अगर आपको किसी और भी चीज़ के लिए प्रिपरेशन लेना है then also you can join our classes. So that was all about our classes and that was all for that examination also, law entrance exam. So we are going to meet once again in our next classes.